नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, BTC Study Hub के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग जो है देखने वाले हैं भारतीय संविधान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के, जो आपके एग्जाम में सीधे-सीधे पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं कौन-कौन से प्रश्न हैं जो आपके एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो इन प्रश्नों की श्रृंखला में सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न, पहला प्रश्न क्या है कि 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालक परिषद के उपसभापति कौन? उपसभापति किसे जो है चुना गया था? तो यहाँ पर उपसभापति कौन बना था? पंडित जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू। और भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। आपको ये याद रखना है जो सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछा जाता है। उसके बाद जो सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछा जाने वाला है कि संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष के बारे में पूछा जाता है। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के स्थायी स्थायी अध्यक्ष कौन थे? Doctor Rajendra Prasad. Most important, ये ऐसा कोई एग्जाम नहीं बचता जिसमें ये पूछा ना जाता है। ठीक है, हर एग्जाम में ये पूछा जाता है, कहीं ना कहीं घुमा से आपसे पूछ लिया जाता है। आपसे स्थायी अध्यक्ष पूछा जाता है, आपसे अस्थायी अध्यक्ष पूछा जाता है। ठीक है, तो आपका यहाँ पर स्थायी अध्यक्ष कौन हो जाएगा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और जब अस्थायी अध्यक्ष के बारे में पूछा जाएगा तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी। ठीक है, अस्थायी अध्यक्ष कौन? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब यहाँ पर देखिए, अब यही प्रश्न अगर इस तरीके से पूछा जाए तब क्या होगा? बहुत ये देखिए, संविधान निर्मात्री यहाँ पर आ गया। ठीक है, संविधान निर्मात्री सभा। अब यहाँ पर देख लीजिए, यहीं पर कंफ्यूजन होती है कि संविधान निर्मात्री अब ये कौन सा शब्द आ गया। तो यहाँ पर घबराने की कोई जरूरत नहीं है, आप बस इतना ध्यान रखिए, संविधान निर्मात्री मतलब संविधान का निर्माण करने वाली सभा, संविधान के निर्माण करने वाली सभा अर्थात संविधान सभा की बात की जा रही है। ठीक है, तो यहाँ पर संविधान सभा के इस अध्यक्ष कौन थे? देखिए, अब यहाँ पर एक बात और भी आती है कि यहाँ पर पूछा गया क्या अध्यक्ष, अब यहाँ पर अस्थायी नहीं कहा गया, क्या चीज नहीं कहा गया कि अस्थायी अध्यक्ष के बारे में नहीं कहा गया। तो जब तक अस्थायी नहीं लिखा जाएगा तब तक हमें यही मानकर चलेंगे कि किसके बारे में पूछा जा रहा है, स्थायी अध्यक्ष के बारे में पूछा जा रहा है। किसके बारे में? स्थायी अध्यक्ष के बारे में पूछा जा रहा है। तो कौन थे? अभी मैंने बताया आपको, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक, चलिए कोई कंफ्यूजन नहीं। ठीक है, चलिए आइए अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। आप देखिए, ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है प्रश्न कि भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई थी, कब की गई थी? 9 दिसंबर 1946 को। कब? 9 दिसंबर 1946 को। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर ये जो प्रश्न है, यहाँ से भी प्रश्न सबसे ज़्यादा पूछा जाता है और सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन भी यहीं पर होता है। क्या है कि भारतीय संविधान को बनाने हेतु संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? अब यहाँ पर पूछा जा रहा है अधिवेशनों के बारे में, अर्थात कुल कितने अधिवेशन हुए थे। तो यहाँ पर आपसे दो चीज़ें आती हैं कि एक आता है ग्यारह, एक आता है बारह। हालाँकि विकल्प में दोनों एक साथ कभी नहीं आता है, ठीक है, लेकिन यदि आता है तो कैसे उसको हम हल करेंगे उसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो पहला जो प्रश्न पूछा गया है, कुल कितने अधिवेशन होते हैं। जब कुल की बात होगी तो वहाँ पर आ जाएगा आपके बारह की बात, ठीक है। और अधिवेशनों की संख्या जब पूछा जाएगा तो ग्यारह अधिवेशन हुआ था। बारहवां अधिवेशन जो चौबीस जनवरी, वो अंतिम बैठक थी चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, ये अंतिम बैठक थी हस्ताक्षर वगैरह करने के लिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में है तो बारह, तो हम मारेंगे बारह, ठीक है। वैसे कितने अधिवेशन हुए थे? ग्यारह अधिवेशन हुए थे, ठीक है। कितने अधिवेशन हुए थे आपके? ग्यारह अधिवेशन हुए थे, ठीक है। तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा। यहाँ पर कुल पूछा है तो इसलिए हम कुल संख्या बताएँगे बारह। हालाँकि बारह में, में केवल और केवल सिग्नेचर हुआ था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर। अब देखिए, इसको जितना चाहें आप स्टार लगाना चाहें लगा लें, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन भी यहीं पर होता है, ठीक है। यहाँ पर क्या प्रश्न पूछा जाता है कि भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ था, अर्थात कब पूर्ण रूप से बनकर तैयार हो गया था, ठीक है। तो ये कौन है? ये देखिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी हैं। ये कौन है? तो ये राजेंद्र प्रसाद जी हैं, ठीक है। ये अध्यक्ष थे और ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। इन्होंने ही जो संविधान को बना के फिर ये जो है सौंपे थे। अब ये पूर्ण रूप से बनकर कब तैयार हुआ था, या कहने मतलब उन्हें दिए कब? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कौन कौन से, यहाँ पर छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास की, कि छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, कि ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को, कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। देखिए ये जो बनकर तैयार हुआ था संविधान, वो था छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। कब? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। इसी दिन संविधान पूर्ण रूप से बनकर तैयार हुआ और इसी दिन संविधान को अंगीकृत किया गया, अंगीकृत किया गया, ठीक है, या आप कह सकते हैं अपनाया गया। क्या किया गया? अपनाया गया, ठीक है। दोनों शब्द आ सकता है, ठीक है। कभी-कभी अंगीकृत पूछा जाता है, कभी-कभी अपनाया गया। तो आप यहाँ पर याद रखिएगा, संविधान कब बनकर तैयार हुआ? छब्बीस जनवरी, सॉरी छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अंगीकृत कब किया गया? उसी दिन छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अपनाया कब गया? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है। अच्छा, आंशिक, कभी-कभी ये भी पूछा जाता है कि आंशिक रूप से लागू कब किया गया, तो यही है, उस समय जो है कुछ अनुच्छेद को तुरंत प्रभाव से लागू कर दिया गया था, उसमें जो 15-16 अनुच्छेद जो है वो तत्काल तुरंत लागू कर दिया गया था, ठीक है। लेकिन पूर्ण रूप से कब लागू हुआ था, तो यहाँ पर आप यहाँ पर कह सकते हैं 26 जनवरी 1950 को पूर्ण रूप से लागू हुआ था, ठीक है। तो आपका यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। यहाँ से एक प्रश्न और बनता है कि संविधान दिवस कब मनाया जाता है, तो कब मनाया जाता है, 26 नवंबर को, ठीक है। 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न क्या है, अब देखिए अगला प्रश्न यहीं पर आ गया कि लागू कब हुआ। जब तक लागू शब्द नहीं आएगा तब तक हमें इसको टिक नहीं करना है, किसको, 26 जनवरी 1950 को, ठीक है। अब यहाँ पर क्या आ गया, लागू, अर्थात ये संविधान लागू कब हुआ, तो लागू कब हुआ था, तो 26 जनवरी 1950 को। लागू कब हुआ था, 26 जनवरी 1950 को। बना कब था, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है। अपनाया कब गया, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ठीक। चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है, ये समझ लीजिए ऐसा सवाल है ये, ये सभी कि ये सभी आपके घूम फिरा के पूछे जाते हैं, हर साल किसी न किसी पेपर में आ ही जाते हैं, ठीक है। जैसे ये आठवां प्रश्न सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको कई तरीके से पूछा जाता है, ठीक है। सभी प्रश्नों को हम लोग देखेंगे यहाँ पर कि भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, ठीक है। यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है कि संविधान सभा में जो प्रारूप समिति थी उसके अध्यक्ष कौन थे। तो यहाँ पर देखिए प्रारूप समिति को और क्या क्या कहा जाता है, ड्राफ्ट कमेटी, ठीक है, ड्राफ्टिंग कमेटी या ड्राफ्ट कमेटी, यहाँ पर दोनों चीज़ें पूछी जाती हैं। कभी-कभी आपसे हिंदी शब्द पूछे जाते हैं तो कभी-कभी इंग्लिश शब्द आ जाता है। ड्राफ्ट ड्राफ्टिंग समिति कभी-कभी आ जाता है, तो कंफ्यूजन नहीं होना है। दोनों के प्रारूप समिति को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ड्राफ्ट कमेटी कहा जाता है, ठीक है। इसका गठन कब किया गया था, 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। कब किया गया था, 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। अध्यक्ष कौन थे, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। कुल कितने सदस्य थे, सात। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। क्या हो जाएगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक है। गठन कब हुआ, 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। कुल कितने सदस्य थे, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को लेकर कितने सदस्य थे, कुल सात सदस्य थे, ठीक। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए अभी मैंने कहा था ना कि दोनों शब्द पूछे जाते हैं, ड्राफ्ट समिति भी पूछ लिया गया, तो ड्राफ्ट समिति कंफ्यूज नहीं होना। ड्राफ्ट यही क्या है आपका, यही आपका प्रारूप समिति है, ठीक है, यही आपका प्रारूप समिति है। तो इसके अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक है। यहाँ देखिए ये बीच में बैठे हुए हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, बाकी अन्य सदस्य जो थे वो सभी बैठे हुए हैं, ठीक है।
अभी अन्य सदस्यों की भी हम चर्चा कर लेते हैं कौन कौन से थे। तो यहाँ पर चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर दस आ भी गया यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर वो भी आ गया। चलिए तो यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या, बहुत ध्यान से देखिएगा सवाल, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हंड्रेड परसेंट बहुत सारे लोग गलती कर जाते हैं। गलती क्या करते हैं, देखिए क्या कहा जा रहा है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में संविधान सभा की प्रारूप समिति में कितने अन्य सदस्य थे। यहाँ पर देखिए क्या शब्द पे, यहाँ पर देखिए शब्द पर ध्यान दीजिए, कितने अन्य सदस्य थे, तो अन्य सदस्यों की संख्या कितनी थी, छः। अन्य सदस्यों की संख्या कितनी थी, छः। लेकिन जब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को साथ लेकर कहा जाएगा तो कुल कितने सदस्य थे, जब तक अगर कुल आ जाता, कहा क्या पूछा जाता, कुल पूछा जाता, तो कुल कितने सदस्य हो जाते हैं, सात। लेकिन यहाँ पर कितने हैं, छः, ठीक है। कौन कौन से सदस्य थे, तो पहले डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो क्या कौन थे, इसके अध्यक्ष थे। फिर गोपाल स्वामी अयंगर, अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर, डॉक्टर के एम मुंशी, जिन्हें जो है फुल फॉर्म इसका क्या है कि कन्हैया लाल, कन्हैया लाल मणिकलाल मुंशी, ठीक है। पांचवा सैयद मोहम्मद सादुल्ला, छठा एन माधवराव, ये किसके स्थान पर आए थे, तो बी एल मित्र थे, वो अपनी जो है इस्तीफा दे दिए थे, तो उनकी जगह पर एन माधव राव आए थे, ठीक है। फिर उसके बाद टी टी कृष्णाचारी, ये किसके स्थान पे आए थे, तो ये डी बी खेतान की मृत्यु के स्थान पर आए थे, ठीक। तो इसमें आपका आंसर क्या हो जाएगा, छः। तो इस तरीके से आज के वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। यहाँ पर आपके नीचे इसका पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम चैनल पर भेज दिया जाएगा, तो आप ज़्यादा परेशान मत होइएगा। इसको जो है अपलोड होने के, वीडियो के अपलोड होने के कुछ ही घंटों के बाद ये आपके टेलीग्राम चैनल पर इसका पीडीएफ पहुँच जाएगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर करिएगा। तो फिर मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।